सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल Kings Academy और इस बेल आइकन को दबाएं सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hello friends, welcome to Kings Academy. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है verb. ये verb का सेकंड पार्ट है। इससे पहले हम जो है सेवनटीन के लगभग जो verbs थी उनको डिस्कशन कर चुके हैं। बाकी की जो verbs बची है आज हम इस पार्ट में डिस्कशन करने वाले हैं। तो सारी जो verbs है मैंने इस पार्ट में इंक्लूड कर दी है, तो आप जो है इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इसमें मैंने इम्पोर्टेंट जो एग्जाम्पल्स हैं और कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं वो बताया है और साथ में verbs हैं जिनको आप बनाएंगे तो सेंटेंस बहुत ही आसानी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो हम verb डिस्कशन कर चुके हैं वो सेवनटीन verbs थी, ठीक है। एटीन भी जो हमारी verb है वो है लर्न। देखिए लर्न का मतलब क्या होता है? सीखना। जब हम कोई नई चीज़ सीखते हैं तो उसको सीखना कहते हैं। तो सीखना जो होता है वो होता है लर्न। अगर ऑब्जेक्टिव्स देखें इसके साथ में, जैसे कि इंग्लिश सीखते हैं हम, हिंदी सीखते हैं, Urdu, answer, science, question, lesson मतलब क्या होता है? पाठ या सबक होता है। पोइम यानी कि कविता होती है, स्टोरी कहानी होती है, स्पीच भाषण होते हैं। तो जो लर्न होता है उससे हम सीखते हैं। तो सेंटेंस किस तरीके से बनाएंगे आप, जैसे कि लर्न है, इसके आगे आप जो है जो सब्जेक्ट्स मैंने बताए थे वो सब्जेक्ट्स आप लगाइए, जैसे कि I learn English, you learn Hindi, we learn Urdu, story. तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो जैसे कि I learn English, मैं अंग्रेजी सीखता हूँ, I learn English. अगर आप अंग्रेजी सीखते हैं तो you learn English, ठीक है। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है we learn science, हम जो है साइंस सीखते हैं। आप जो है हिंदी का जो सेंटेंस बनता है इस तरीके से बनता है, हम सीखते हैं विज्ञान। लेकिन जो हम यूज़ करते हैं वो किस तरीके से ये बोलते हैं, हम विज्ञान सीखते हैं। ये विज्ञान जो है पहले लगा देते हैं, बल्कि जब हम सेंटेंस अगर इंग्लिश में बात करें तो इस तरीके से बनता है, हम सीखते हैं विज्ञान, ठीक है। तो ये लर्न जो verb थी इंपॉर्टेंट है, आपको बता दी। नेक्स्ट verb है हमारी राइट। राइट का मतलब होता है लिखना। अब जैसे कि देखिए बुक्स लिखते हैं आप, नॉवेल्स लिखते हैं, कोई भी चीज़ आप लिखते हैं तो उसके लिए राइट यूज़ करिए, ठीक है। तो राइट का मतलब क्या होता है? लिखना होता है। अगर ऑब्जेक्टिव्स देखें तो जैसे कि कॉपी लिखते हैं आप, ठीक है, सॉन्ग लिखते हैं, गाना लिखते हैं, कोई नोट्स, ठीक है, बुक, आंसर, लेटर होते हैं, लेटर लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, पैराग्राफ लिखते हैं। तो आप जो है इनके साथ में यूज़ कर पाएंगे। I write letter, you write song, ठीक है। एग्जाम्पल्स देखते हैं। दे राइट सॉन्ग, वे जो है सॉन्ग लिखते हैं, वे गीत लिखते हैं। You write paragraph, आप जो है पैराग्राफ लिखते हैं। यू मतलब कि तुम भी होता है और आप भी होता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइए।
नेक्स्ट Verb है हमारी, तो वो है कैच। कैच का मतलब होता है पकड़ना। अब जैसे कि देखिए कोई भी चीज़ आप पकड़ते हैं, कैच करते हैं, ठीक है ना, सिंपल सी वर्ड है कैच, आपने सुना ही होगा। तो कैच का मतलब होता है पकड़ना। की, की मतलब होती है चाबियाँ, चाबी होती है, की मतलब कीस यानी कि चाबियाँ होती है। स्टोन यानी कि होते हैं पत्थर, बॉल, वर्ड्स यानी कि शब्द होते हैं, रेन ड्रॉप यानी कि बारिश की बूंदें, बंच ऑफ की, बंच ऑफ की यानी कि की का जो बंच होता है, गुच्छा होता है, ठीक है, उसको की और बंच ऑफ कीस बोलते हैं, ठीक है। थीप यानी कि चोर होते हैं, चोर होता है, एप्पल सेब होता है, फिश सभी जानते हैं मछली होती है, ठीक है। तो आप जो है कैच का यूज़ कर पाएंगे। वर्ड्स पकड़ते हैं, आई कैच वर्ड्स। अगर आप मेरे वर्ड्स पकड़ते हैं तो आई कैच योर वर्ड्स, ठीक है, तुम्हारे वर्ड्स पकड़ते हैं, ठीक है ना। तो my, your, ये रिलेशन से आपको मैंने बताए थे, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा तो इससे पहली वाली वीडियो जो थी लेसन्स वाली वो देख सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो यू कैच एप्पल मतलब कि तुम जो है एप्पल पकड़ते हो, तुम एप्पल पकड़ते हो, यू कैच एप्पल, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है वी कैच बॉल, हम जो है गेंद पकड़ते हैं, हम गेंद पकड़ते हैं, तो ये कैच Verb थी। नेक्स्ट Verb है हमारी गेट। गेट का मतलब होता है पाना या प्राप्त करना। जैसे कि देखिए कोई भी चीज़ हम पाते हैं या प्राप्त करते हैं तो उसके लिए गेट यूज़ होता है। जैसे कि नॉलेज की अगर बात करें, नॉलेज पाते हैं, पनिशमेंट पाते हैं, न्यू ड्रेस पाते हैं, जॉब पाते हैं, रिजल्ट, वर्क, तो ये सारी चीज़ें जो पाना होती है उसके साथ में आप गेट लगा सकते हैं अगर पाते हैं तो, ठीक है। तो एग्जाम्पल अगर देखें तो जैसे कि दे गेट नॉलेज, वे जो है नॉलेज पाते हैं, वे ज्ञान पाते हैं, नॉलेज मतलब ज्ञान होता है। आई गेट माई रिजल्ट, मैं मेरा रिजल्ट पाता हूँ। देखिए माई यूज़ हुआ है मतलब कि रिलेशन है, माई रिजल्ट तो मेरा रिजल्ट, योर की बात करेंगे तो योर रिजल्ट, ठीक है। तो वो जो है गेट कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट Verb देखते हैं हमारी, तो वो है राइड। राइड का मतलब होता है चलाना, ठीक है। आप चलाते हैं जैसे कि बाइक चलाते हैं, होंडा बाइक का ही नाम है, स्प्लेंडर भी बाइक का नाम है, बाइसिकल यानी कि होती है साइकिल, तो आप ये चलाते हैं उसके लिए राइड यूज़ करिए। दूसरी Verb है हमारी ड्राइव। ड्राइव का मतलब भी क्या होता है, चलाना ही होता है। अब जैसे कि कार चलाते हैं, बस चलाते हैं, ठीक है, इस तरीके की। आप देखिए एक डाउट आता है कि जो बस है, राइड, ड्राइव, इन दोनों में फ़र्क क्या है। तो देखिए एक Verb और होती है, वो होती है ऑपरेट। ऑपरेट का मतलब भी चलाना होता है। ये तीन Verb होती हैं, राइड, ड्राइव, ऑपरेट। अगर राइड की बात करें तो राइड जो है हम ऐसी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं जिसमें दोनों पैर हम दोनों तरफ कर कर बैठे। जैसे कि साइकिल पे आप बैठते हैं तो दोनों तरफ पैर होते हैं आपके, बाइक पे होते हैं दोनों तरफ पैर, तो ऐसी चीज़ों के लिए हम जो है राइड यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि घोड़ा चलाते हैं तो उसके लिए भी राइड ही यूज़ होगा क्योंकि उसमें दोनों तरफ पैर जो होते हैं वो आप लटका कर बैठते हैं। ड्राइव की अगर बात करें तो दोनों पैर आप सामने कर कर बैठते हैं, तो उस चीज़ के लिए ड्राइव होगा यूज़। जैसे कि कार हो गया, बस हो गया, ट्रक हो गया, तो इन सारी चीज़ों के लिए आप जो है ड्राइव यूज़ करिए। अगर ऑपरेट की अगर बात करें तो ऑपरेट जो होता है ऐसी चीज़ों के चलाने के लिए होता है, जैसे कि मोबाइल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स मटेरियल हो गए, कंप्यूटर, डीजे, रिमोट, तो इन सारी चीज़ों के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ऑपरेट यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें कन्फ्यूज़न मत होइएगा, राइड यानी कि दोनों तरफ पैर कर कर बैठे हैं उसके लिए राइड, ड्राइव सामने पैर कर कर बैठते हैं तो ड्राइव, ऑपरेट मतलब कि जो मोबाइल इलेक्ट्रॉनिक्स मटेरियल होते हैं बैठ कर चलाने वाले उनको ऑपरेट यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो बी राइड हॉर्स मतलब कि हम घोड़ा चलाते हैं, वी राइड हॉर्स, ठीक है। आई राइड बाइसिकल, मैं जो है साइकिल चलाता हूँ। दे ड्राइव कार, वे कार चलाते हैं। यू ऑपरेट कंप्यूटर, आप कंप्यूटर चलाते हैं। वी ऑपरेट मोबाइल, हम मोबाइल चलाते हैं। दे ड्राइव ट्रक, वे ट्रक चलाते हैं, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल से आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट Verb की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट Verb है हमारी स्कोल्डेड। स्कोल्डेड का मतलब होता है डांटना, ठीक है। जैसे कि कोई चीज़, कोई इंसान किसी को डांटता है तो उसके लिए स्कोल्डेड यूज़ करते हैं। जैसे कि यू, यू मतलब क्या होते हैं, तुम होते हैं। मी यानी कि मुझे, हिम यानी कि उसे, फ्रेंड यानी कि दोस्त, देम यानी कि उन्हें, हर मतलब कि उसे, कारपेंटर यानी होता है बढ़ई, और चिल्ड्रन यानी कि होते हैं बच्चे। तो ये जो है यू, मी, हिम, जो ये सब्जेक्ट्स के ऑब्जेक्ट है। मैंने बताया था आपको सब्जेक्ट होते हैं और सब्जेक्ट के ऊपर अगर काम करें तो वो ऑब्जेक्ट बन जाते हैं, ठीक है ना। तो उनके ये ऑब्जेक्ट हैं सब्जेक्ट्स के, ठीक है। स्कोल्डेड आप यूज़ कर पाएंगे। नेक्स्ट Verb है हमारी साउटेड। साउटेड का मतलब होता है चिल्लाना। अब जैसे कि किसी के ऊपर कोई चिल्ला रहा है तो ये होगा, ठीक है। इसमें भी जैसे कि यंगर सिस्टर मतलब आपकी छोटी बहन होती है, चाइल्ड यानी कि बच्चा होता है, कलेजियस यानी होते हैं सहकर्मी, ठीक है, हाउस कीपर, ठीक है। तो इनके ऊपर चिल्लाते हैं आप, चिल्लाना हो गया साउटेड, ठीक है। एक और Verb होती है स्टेयर एट। स्टेयर एट का मतलब होता है घूरना। ये तीनों है एक ही कंडीशन जैसी Verb, लेकिन सबका मीनिंग अलग अलग होता है। डांटना, चिल्लाना और स्टेयर एट का मतलब घूरना। अब जैसे कि किसी को घूरते हैं, जैसे कि क्लोक घड़ी को घूरते हैं, वाटर पानी को घूरते हैं, बाइसिकल ऑफ माइन मतलब कि मेरी साइकिल, नोटबुक, ठीक है, आप पता ही होगा, आइडल यानी कि होती है मूर्ति, ठीक है ना, आइडल। तो ये जो है स्कोल्डेड, साउटेड, स्टेयरेड, ये तीनों Verb जो होती है वो एक ही जैसी होती है, लेकिन इनका फ़र्क अलग अलग होता है, ठीक है ना, मतलब अलग अलग हो जाता है। एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो जैसे कि आई स्कोल्ड एट फिशरमैन, मैं फिशरमैन को डांटता हूँ। यू स्कोल्डेड देम, तुम उनको डांटते हो। They shouted their younger sister, देखिए साउटेड का यूज़ हुआ है मतलब चिल्लाते हैं, वे अपनी छोटी बहन पर चिल्लाते हैं। वी शाउट एट चाइल्ड, हम बच्चे पर चिल्लाते हैं, शाउटेड, ठीक है, चिल्लाना होता है। स्टेयर एट यानी कि घूरना होता है, तो यू स्टेयर एट क्लॉक, आप घड़ी को घूरते हैं। We stare at our bicycle, हम अपनी साइकिल को घूरते हैं, ठीक है ना। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, स्कोल्डेड, साउटेड, स्टेयर एट, ये तीनों verbs थी इंपॉर्टेंट, बता दी मैंने आपको। नेक्स्ट Verb देखते हैं हमारी, वो है स्पेंड। स्पेंड का मतलब होता है खर्च करना। आप जैसे कि पैसे खर्च करते हैं, टाइम खर्च करते हैं, तो ये सारी चीज़ें खर्च करते हैं, उसके लिए आप स्पेंड यूज़ करिए। जैसे कि मनी, मनी यानी कि पैसे होते हैं, टाइम बताइए आपको, एक्स्ट्रा टाइम यानी कि जो बचा हुआ टाइम रहता है, ठीक है ना, उसको बोलते हैं एक्स्ट्रा टाइम, ठीक है। तो स्पेंड का मतलब होता है खर्च करना। एग्जाम्पल्स देखते हैं, दे स्पेंड मनी, वे पैसे खर्च करते हैं। वी स्पेंड टाइम, हम समय खर्च करते हैं। तो स्पेंड का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट Verb देखते हैं, वो है पुट। पुट का मतलब होता है रखना। अब जैसे कि देखिए कोई भी चीज़ हम रखते हैं तो उसके लिए पुट यूज़ करिए। तो पुट जैसे कि चेयर रखते हैं, मोबाइल रखते हैं, बैग रखते हैं, बुक्स, कंप्यूटर, लैपटॉप आप रखते हैं तो पुट यूज़ करेंगे। जैसे कि आई पुट मोबाइल। एग्जाम्पल्स देखते हैं, यू पुट मोबाइल, आप मोबाइल रखते हैं। आई पुट कंप्यूटर, मैं कंप्यूटर रखता हूँ, ठीक है ना। तो पुट का मतलब क्या होता है, रखना होता है। नेक्स्ट Verb देखते हैं, वो है कट। कट का मतलब होता है काटना। अब आप कोई भी चीज़ काटते हैं, जैसे कि सेब काटते हैं, अगर तरबूज काटते हैं, तो कोई भी चीज़ काटते हैं तो उसके लिए कट यूज़ करते हैं। जैसे कि वायर हो गया, वुड यानी होती है लकड़ी, नेल्स यानी कि नाखून होते हैं, वेजिटेबल्स यानी कि सब्जियां होती है, क्लोथ्स यानी होते हैं कपड़े, एप्पल यानी कि सेब होता है, फ्रूट यानी कि फल होते हैं, पटेटो यानी कि आलू, वाटरमेलन यानी कि तरबूज, पियर यानी कि होती है नाशपाती, और पी यानी कि होता है मटर। तो आप इन चीज़ को काटते हैं, कट करते हैं, ठीक है ना। एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि यू कट वायर, आप जो है वायर काटते हैं, तुम वायर काटते हो। आई कट नेल्स, मैं नाखून काटता हूँ, ठीक है। तो कट का मतलब होता है काटना। नेक्स्ट Verb देखते हैं हमारी, वो है प्ले। प्ले का मतलब होता है खेलना। आप जैसे कि कोई भी गेम खेलते हैं तो उसके लिए प्ले यूज़ करिए। जैसे कि गेम्स खेलते हैं आप, चेस खेलते हैं, चेस यानी कि शतरंज होता है, हॉकी पता ही है आपको, क्रिकेट, क्रिकेट खेलते हैं, आइस वाटर यानी कि जो बर्फ़ पानी खेला करते हैं उसके आइस वाटर होता है वो, स्नेक लीडर, स्नेक लेडर, ठीक है, चेयर रेस। तो ये चीज़ें आप प्ले करते हैं, मतलब कि खेलते हैं। एग्जाम्पल्स देखते हैं, दे प्ले क्रिकेट, वे क्रिकेट खेलते हैं। वी प्ले चेस, हम शतरंज खेलते हैं। शतरंज चेस होता है, एक गेम होता है, ठीक है। तो प्ले मतलब कि खेलना हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट Verb पे चलते हैं हमारी, तो नेक्स्ट Verb है यूज़। यूज़ का मतलब होता है उपयोग करना। अब बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम उपयोग करते हैं तो उसके लिए आप इंग्लिश में यूज़ यूज़ करेंगे, ठीक है। जैसे कि स्पून, स्पून यानी होता है चम्मच, चम्मच आप यूज़ करते हैं खाते समय तो स्पून होता है वो। डिक्शनरी, डिक्शनरी शब्दकोश होता है, आप डिक्शनरी में बहुत सारे वर्ड जो ढूंढते हैं। Helmet, printer, keyboard, credit card, तो ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं आप। एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि वी यूज़ हेलमेट, हम हेलमेट का इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं या उपयोग करते हैं, ठीक है, एक ही होता है। आई यूज़ डिक्शनरी, मैं शब्दकोश का उपयोग करता हूँ या मैं डिक्शनरी का यूज़ करता हूँ। तो यूज़, ठीक है, इंपॉर्टेंट Verb है। नेक्स्ट Verb देखते हैं सिंग। सिंग का मतलब होता है गाना, ठीक है, जो गाने की प्रक्रिया होती है उसको बोलते हैं सिंग, मतलब कि गाना। अब जैसे कि देखिए सॉन्ग गाते हैं हम, पोइम्स गाते हैं, ऐसे गाते हैं, कोई कोई होते हैं जो ऐसे भी गाते हैं, ठीक है ना। तो सॉन्ग, पोइम, ठीक है, आप गाते हैं। तो जैसे कि एग्जांपल्स देखते हैं, दे सिंग लेटेस्ट सॉन्ग, वे जो है क्या गाते हैं, नए सॉन्ग गाते हैं, वे नए सॉन्ग गाते हैं, they sing latest song. We sing old song, हम पुराने गाने गाते हैं। ओल्ड मतलब पुराना होता है, लेटेस्ट मतलब कि नया होता है, सॉन्ग मतलब कि गाना होता है, ठीक है ना। तो ये सिंग था, इंपॉर्टेंट Verb है ये भी। नेक्स्ट Verb देखते हैं हमारी, तो वो है मिस। मिस का मतलब होता है छूटना या याद करना। अब देखिए छूटना और याद करना ये जो होता है कंडीशन पे डिपेंड करता है कि सेंटेंस जो बन रहा है वो किस कंडीशन में बन रहा है। कहीं कहीं पर इसका मतलब छूटना निकलेगा, कहीं कहीं पर इसका मतलब याद करना निकलेगा। तो ये जो है कंडीशन पर डिपेंड होता है ये वाला सेंटेंस, ठीक है।
तो ऑब्जेक्ट्स देखते हैं, जैसे कि बस हो गया, क्लास हो गई, एग्ज़ाम हो गए, बुक हो गए, टारगेट हो गया, गोल हो गया, मीटिंग, ट्रेन, अपॉइंटमेंट। तो ये सारी चीज़ें मिस करना मतलब कि छूटना। You miss your appointment, आप क्या करते हैं, आपका अपॉइंटमेंट छोड़ते हैं। You we miss बस, हम जो है बस छोड़ते हैं, ठीक है। तो ये मिस था। अब बात करते हैं डू की। तो डू का मतलब होता है करना। क्या होता है? करना होता है डू का मतलब। अब जैसे कि देखिए बहुत सारे काम जो होते हैं हम करते हैं, जैसे कि मैं पढ़ाई करता हूँ, मैं काम करता हूँ, मैं होमवर्क करता हूँ, तो उसके लिए आप डू यूज़ करिए, ठीक है। तो जैसे कि स्टडी, स्टडी मतलब होती है पढ़ाई, आप डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं I study, ये भी सही है, लेकिन I do study, मैं स्टडी करता हूँ। जॉब, जॉब यानी कि नौकरी होती है, वर्शिप यानी कि पूजा होती है, जो पूजा करते हैं घर पर, होमवर्क, एक्सरसाइज, ठीक है। तो I do study, I do worship, इस तरीके से आप यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, जैसे कि I do homework, मैं होमवर्क करता हूँ। They do job, way job करते हैं। तो डू काफ़ी इंपॉर्टेंट verb है, इसका आगे भी बहुत ज़्यादा यूज़ होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट verb देखते हैं हमारी, वो है इंसल्ट। इंसल्ट का मतलब होता है बेइज्जती करना, ठीक है। आप बेइज्जती करते हैं तो उसके लिए इंसल्ट यूज़ करिए, जैसे कि देम, हम उनकी बेइज्जती करते हैं, ठीक है। वेगर यानी कि भिखारी होता है, शॉपकीपर यानी कि दुकानदार होता है, मैनेजर यानी होता है प्रबंधक, एवरीवन यानी कि प्रत्येक, नर्स पता ही आपको, वॉचमैन जो घर की देखभाल करते हैं वॉचमैन होता है हमारा, ठीक है, वेटर, कूली, तो आप बेइज्जती करते हैं, इंसल्ट होता है बेइज्जती करना, ठीक है। एग्जाम्पल्स देखें, जैसे कि आई इंसल्ट देम, मैं उनकी बेइज्जती करता हूँ, you insult him, आप उनकी आ, उसकी बेइज्जती करते हैं, ठीक है ना। तो ये था इंसल्ट। नेक्स्ट verb है हमारी कम। कम का मतलब होता है आना। अब जैसे कि हम कहीं आते हैं, ठीक है ना, एक तो होता है जाना, एक होता है आना, तो कम मतलब कि होता है आना। आप कहीं आते हैं तो उसके लिए कम यूज़ करिए, जैसे कि भोपाल आते हैं, घर पर आते हैं, गार्डन में आते हैं, पार्क आते हैं, एयरपोर्ट में आते हैं, तो कम यूज़ करेंगे। जैसे कि दे कम एयरपोर्ट, वे एयरपोर्ट आते हैं, वी कम होम, हम घर आते हैं, ठीक है। तो कम का मतलब होता है आना। नेक्स्ट verb है हमारी टोक टू। टोक टू का मतलब होता है बात करना। अब जैसे कि हम किसी से बात करते हैं, देखिए इसमें टोक का मतलब होता है बात करना, टू जो है डायरेक्शन दिखाता है कि हम बात किससे कर रहे हैं, ठीक है ना। तो टू डायरेक्शन दिखाता है, टोक का मतलब होता है बात करना। जैसे कि I talk to us, I talk to us नहीं होगा, we talk, they talk to us, वे जो है हमसे बात करते हैं, ठीक है ना। इस तरीके से होगा। देम मतलब कि होता है उन्हें, him, her, you, teacher, parent यानी कि माता पिता होते हैं, लॉयर यानी कि वकील होता है, new friend, your new friend तुम्हारा नया दोस्त, ठीक है। रिलेशन यूज़ हुआ है इसमें। पेंटर, रेसलर, कंपाउंडर, कंपाउंडर यानी कि होता है औषधि संयोजक।
तो ये टॉक टू हम इनसे बात करते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स अगर देखें तो जैसे कि दे टॉक टू स्टूडेंट, वे जो है स्टूडेंट से बात करते हैं। You talk to your new friend, तुम तुम्हारे नए दोस्त से बात करते हो। तो टॉक टू काफ़ी इंपॉर्टेंट verb है, हम बात करते हैं तो उसके लिए टॉक टू यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट verb है हमारी रीड। रीड का मतलब होता है पढ़ना। अब जैसे कि हम पढ़ाई करते हैं, ठीक है, इंग्लिश पढ़ते हैं, हिंदी पढ़ते हैं, तो कोई भी चीज़ पढ़ते हैं तो उसके लिए हम रीड यूज़ करेंगे। जैसे कि इंग्लिश, स्टोरीज़, न्यूज़पेपर, नोवेल यानी कि होता है उपन्यास, पज़ल यानी कि पहेली होती है, एप्लीकेशन पता ही आपको, लेसन, जोक। तो आप रीड करते हैं, इनको पढ़ते हैं, ठीक है ना, तो उसके लिए रीड यूज़ होगा। एग्जाम्पल्स की बात करें जैसे कि आई रीड न्यू बुक, मैं नई किताब पढ़ता हूँ। वी रीड इंग्लिश, हम अंग्रेजी पढ़ते हैं। तो ये रीड verb है। नेक्स्ट verb है हमारी वो है टीच। टीच का मतलब होता है पढ़ाना। अब जैसे कि कोई हमको पढ़ाता है तो उसके लिए हम जो है टीच यूज़ करते हैं। जैसे कि इंग्लिश हो गया, हिम फॉरगिवनेस, फॉरगिव फॉरगिवनेस मतलब कि क्षमा करना, ठीक है, हिम मतलब कि उसे और फॉरगिवनेस उसे फॉरगिवनेस मतलब क्षमा करना सिखाते हैं। मी यानी कि मुझे होता है, जूडो गेम का नाम है, ठीक है। तो टीच का मतलब होता है पढ़ाना, ठीक है। एग्जाम्पल्स देखते हैं जैसे कि आई टीच देम, मैं उन्हें पढ़ाता हूँ। यू टीचर्स, तुम हमें पढ़ाते हो, ठीक है ना। अस मतलब कि हमें होता है, रिलेस ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना। तो टीच हमने सीख लिया। नेक्स्ट verb देखते हैं हमारी वो है हेल्प। हेल्प का मतलब होता है मदद करना। ये verb तो आपने बहुत ही ज़्यादा सुनी होगी, हेल्प मदद करना, ठीक है ना, तो ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें। देम मतलब कि उन्हें होता है, मी, अस, पुअर यानी कि गरीब होते हैं, योर फ्रेंड मतलब तुम्हारा दोस्त, पुअर पीपल गरीब लोग, क्रिपल चाइल्ड यानी कि होते हैं अपंग बच्चे, सोशल वर्कर यानी कि जो समाज सेवक होते हैं, स्वीपर सफाई करने वाले, ड्राइवर, ड्राइवर यानी कि चालक होता है, कंडक्टर यानी कि परिचालक होता है, ठीक है। तो हेल्प मतलब कि मदद करना। एग्जाम्पल्स देखते हैं जैसे कि दे हेल्प पुअर पीपल, वे गरीब बच्चों की मदद करते हैं, ठीक है, गरीब लोगों की मदद करते हैं। वी हेल्प देम, हम उनकी मदद करते हैं। तो हेल्प verb थी। नेक्स्ट verb है हमारी गो टू। गो टू का मतलब होता है जाना। देखिए कम मतलब कि आना, गो टू मतलब कि जाना। अब कहीं हम जाते हैं जैसे कि भोपाल जाते हैं, स्कूल जाते हैं, मार्केट यानी कि बाज़ार होता है, योर होम तुम्हारे घर, क्लास, ठीक है, मार्स, मार्स मंगल ग्रह, ठीक है ना, मंगल, मुंबई, मुंबई जाते हैं आप। तो गो टू का मतलब होता है जाना। जैसे कि एग्जांपल्स की बात करें जैसे कि वी गो टू मार्केट, हम मार्केट जाते हैं। आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ। देखिए यहाँ पर गो का मतलब जाना होता है, टू डायरेक्शन दिखा रहा है, टू डायरेक्शन दिखाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट verb है हमारी बर्न। बर्न का मतलब होता है जलाना। अब जैसे कि हम जलाते हैं बहुत सारी चीज़ों को तो बर्न यूज़ करेंगे उसके लिए, जैसे कि कैंडल, कैंडल यानी कि होती है मोमबत्ती, पेपर, गार्बेज यानी कि कचरा होता है, क्रेकर्स यानी कि होते हैं फटाके, मैच स्टिक यानी कि जो माचिस की तीली होती है, ठीक है ना।
स्टिक यानी कि तीली होती है, मैच यानी कि मैच बॉक्स होता है, उसकी स्टिक, ठीक है ना, मैच स्टिक। तो बर्न का मतलब जलाना था। एग्जाम्पल्स अगर देखें जैसे कि दे बर्न कैंडल, वे मोमबत्ती जलाते हैं। You burn cracker, तुम पटाखे जलाते हो। तो बर्न का मतलब हो गया जलाना। नेक्स्ट Verb देखते हैं, वो है फाइंड। फाइंड का मतलब होता है खोजना। आप जैसे कि कोई चीज़ खोजते हैं या ढूंढते हैं, ठीक है ना, तो उसको फाइंड करते हैं आप। जैसे कि पेपर हो गया, की हो गया, की यानी कि चाबी, गोल्डन रिंग सोने की जो अंगूठी होती है, मोबाइल, ठीक है ना, तो उनको फाइंड करना। एग्जाम्पल्स देखते हैं जैसे कि बी फाइंड की, हम चाबी खोजते हैं। आई फाइंड मोबाइल, मैं मोबाइल खोजता हूँ। तो फाइंड का मतलब क्या हो गया, ढूंढना या खोजना। नेक्स्ट Verb है हमारी विजिट। विजिट का मतलब होता है घूमना। अब जैसे कि हम कहीं घूमने जाते हैं पार्टी में या कहीं पर भी, तो उसके लिए विजिट यूज़ करते हैं। जैसे कि पार्क हो गया, garden, airport, near river, your home, आपके घर, ठीक है ना। तो विजिट का मतलब घूमना होता है। एग्जाम्पल जैसे कि देख लेते हैं, दे विजिट गार्डन, वे गार्डन में घूमते हैं। You visit park, तुम पार्क में घूमते हो। तो विजिट का मतलब क्या होता है, घूमना होता है। नेक्स्ट Verb देखते हैं तो वो है ब्रिंग। ब्रिंग का मतलब होता है लाना, ठीक है। कोई चीज़ हम लेके आते हैं, जैसे कि आ, कुछ भी चीज़, जैसे कि मोबाइल लेकर आए, कोई भी चीज़ लाना जो होती है ब्रिंग कहलाती है। जैसे कि केक लेकर आए, अ ग्लास ऑफ वाटर मतलब कि एक गिलास पानी का, वेजिटेबल्स सब्जी होती है, लैपटॉप, बुके यानी कि गमला होता है, ठीक है। तो ब्रिंग का मतलब क्या होता है, लाना। एग्जाम्पल्स की बात अगर करें तो जैसे कि you bring a glass of water, तुम एक गिलास पानी लाते हो, ठीक है ना। आ ग्लास ऑफ वाटर मतलब कि एक गिलास पानी का। आई ब्रिंग कार, मैं कार लाता हूँ, ठीक है। तो ये ब्रिंग था। नेक्स्ट Verb है हमारी लिसन टू। लिसन टू का मतलब होता है सुनना। अब जैसे कि हम गाने सुनते हैं, किसी की आवाज़ सुनते हैं, तो लिसन होता है वो, लिसन टू मतलब कि सुनना। टू डायरेक्शन दिखा रहा है, लिसन मतलब कि सुनना होता है, ठीक है। तो his voice, I listen to his voice, मैं उसकी आवाज़ सुनता हूँ। मी यानी कि मुझे, मेलोडियस सॉन्ग यानी कि सुंदर गाने, inspector of police, inspector of police को सुनते हैं, पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर को सुनते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स देखते हैं जैसे कि they listen to new song, वे नए गाने सुनते हैं, ठीक है। न्यू सॉन्ग मतलब कि नया गाने, song. We listen to his voice, हम उसकी आवाज़ सुनते हैं। तो लिसन टू इंपॉर्टेंट Verb है। नेक्स्ट Verb है हमारी अंडरस्टैंड। अंडरस्टैंड का मतलब होता है समझना। जैसे कि हम कोई चीज़ समझते हैं, मैथ के फॉर्मूले समझते हैं, इंग्लिश समझते हैं, मतलब कोई भी चीज़ को समझना अंडरस्टैंड कहलाता है, ठीक है। जैसे कि प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम को समझते हैं हम, इंग्लिश को समझते हैं, आर्टिकल समझते हैं, क्वेश्चंस समझते हैं, ठीक है। तो अंडरस्टैंड करते हैं उसको। टीस, टीस का मतलब होता है परेशान करना, ठीक है। परेशान करते हैं तो उसको टीस कहते हैं। जैसे कि द सेंट्स यानी कि पुजारी होता है, इंजीनियर यानी कि अभियंता होता है, हर यानी कि उससे, गोल्डस्मिथ यानी कि होता है सुनार, एल्डर सिस्टर यानी कि बड़ी बहन, टेलर और नर्स। तो आप टीस करते हैं, इनको परेशान कर रहे हैं, ठीक है। टीस करना यानी कि परेशान करना। फॉरगेट यानी कि होता है भूलना, कोई चीज़ हम भूल जाते हैं तो उसको फॉरगेट बोलते हैं, ठीक है।
जैसे कि योर वर्क, आप जो है आपके काम को भूल जाते हो तो you forget your work. His commitment मतलब कि उसका जो कमिटमेंट है, कमिटमेंट मतलब क्या होता है, जब हम कमिट कर लेते हैं कि ये चीज़ हमको करना है। अवर प्लानिंग, हमारी प्लानिंग को भूल जाते हैं, ठीक है। तो ये फॉरगेट है, अंडरस्टैंड, टीज इंपॉर्टेंट verb है। एग्जाम्पल्स अगर देखें तो जैसे कि दे अंडरस्टैंड प्रॉब्लम, वे प्रॉब्लम को समझते हैं। दे वी टीज देम, हम उन्हें परेशान करते हैं। You forget your work, तुम तुम्हारा काम भूल जाते हो, ठीक है। तो इस तरीके से सेंटेंस बन जाएंगे। अंडरस्टैंड, टीज, फॉरगेट काफ़ी इंपॉर्टेंट verb है। तो जो हमारी नेक्स्ट verb है वो है अर्न। अर्न का मतलब क्या होता है, कमाना। जैसे कि हम कोई भी चीज़ कमाते हैं, पैसे कमाते हैं, फेम कमाते हैं, शोहरत होता है, नॉलेज यानी कि ज्ञान होता है। तो कमाना क्या हो गया, अर्न, कमाना होता है। मीट यानी होता है मिलना। अब जैसे कि आपने मीटिंग तो सुना ही होगा, मीटिंग मतलब क्या होता है, जैसे कि हम कहीं मिलने जाते हैं मीटिंग में, ठीक है ना। तो मीट मतलब क्या होता है, मिलना होता है। जैसे कि कज़न से मिलते हैं, क्लर्क, मुनीम होता है, dentist, author, priest of temple यानी कि टेम्पल का जो पुजारी होता है उससे मिलते हैं। तो मीट का मतलब क्या हो गया, मिलना हो गया। सेंड मतलब होता है भेजना। जैसे कि हम कोई चीज़ भेजते हैं, जैसे कि ईमेल, एसएमएस, कोई भी चीज़ भेजना क्या होता है, सेंड होता है, ठीक है। ईमेल यानी कि होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, एप्लीकेशंस पता ही है आपको। एसएमएस होता है शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस, इंपॉर्टेंट था ये, मैंने बता दिया आपको। मनी यानी कि पैसे। तो आप ये जो सेंड करते हैं मतलब क्या होता है, भेजना होता है। अर्न, मीट, सेंड काफ़ी इंपॉर्टेंट verb है। एग्जांपल्स की अगर बात करें तो जैसे कि दे सेंड ईमेल, वे ईमेल भेजते हैं। वी सेंड मनी, हम पैसे भेजते हैं। I meet with my principal, मैं मेरी प्रिंसिपल से मिलता हूँ। यू अर्न मनी, तुम पैसे कमाते हो, ठीक है। तो अर्न, मीट, सेंड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट verb है, आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये थी हमारी जो verbs थी, उनके बारे में हमने डिस्कशन कर लिया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट verbs है जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो हमने verbs को अच्छे से समझ लिया है और उसमें से एग्जाम्पल्स भी देखे और कुछ ऑब्जेक्ट्स भी पढ़ लिए हैं अच्छे से। जो हमारी नेक्स्ट क्लास होने वाली है उसमें हम टेंस के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। जो टेंस होते हैं जैसे कि प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस, उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास होगी नेक्स्ट क्लास भी। और वहाँ से आप जो है सेंटेंस को बिल्कुल आ, जैसे कि क्वेश्चन पूछते हैं हम, तो क्वेश्चन पूछना सीख जाएंगे, उसका आंसर देना भी सीख जाएंगे। तो नेक्स्ट क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तब तक के लिए थैंक यू। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिए, कमेंट ज़रूर करिए, ठीक है। Thank you.